जय माता की। कैसे हैं आप लोग? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और यहाँ सुबह पूजा पाठ हमारा सब हो गया और टाइम वही साढ़े नौ बज रहे हैं और हमने यहाँ खाना भी तैयार कर लिया, चावल और देख रहे हैं दाल फ्राई कितने अच्छे से मैंने भथुआ और टमाटर वगैरह डाल करके हमने फ्राई कर लिया। और ये हमारा रखा है कच्चा आलू और इधर मैंने सूखी सब्जी भी थोड़ी सी तैयार कर लिया क्योंकि मुझे बहुत ही जल्दी निकलना है और कहाँ के लिए निकलना है तो आगे ही हम बताएँगे कि हम कहाँ जा रहे हैं। तो इधर हमने सलाद भी काट करके रख लिया और खाना पीना करने के बाद अब आपको यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ कि मनु का कहना है कि हमको गाजर का हलवा खाना है, तो मैंने चाची जी को गाजर दे दिया और गाजर फटाफट कस करके फिर मैं इसको हलवा भी बना करके दे देती हूँ।
चेहरा नहीं दिखेगा।
और इधर मैं आपको दिखाने लगी मायके से जो हमको गिफ्ट में मिला था कुछ ये हैं ऊलन की कुर्ती वगैरह। तो टाइम बिल्कुल ज़्यादा नहीं हमारे पास कि हम अच्छे से आपको दिखा सकें, तो हमने सोचा दिखा ही देते हैं, नहीं फिर फोल्ड करके इधर उधर रख देंगे तो फिर हमारे दिमाग से हट जाएगा। तो जल्दी हमको प्रसाद भी लगाना है और प्रसाद लेकर के जल्दी ही निकलना है। कहाँ निकल के जाते हैं आगे आपको बताती हूँ कि हम कहाँ जा रहे हैं। तो आ गई हैं मालिन दीदी और हम दोनों मालिन दीदी बैठ करके प्रसाद लगा रहे हैं। अब बता रही हूँ कि मुझे कहाँ जाना है। तो प्रसाद लेकर के मैं जाऊँगी भिक्षा मांगने और वही सुबह साढ़े दस बजे का टाइम है, क्योंकि टाइम मेरे पास बहुत ही कम बचा है। तो फटाफट मुझे दो तीन दिन के अंदर माता रानी की भिक्षा भी मांगना है। तो हम आ गए प्रसाद लेकर के एक आंटी जी के घर। तो देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ का भी थोड़ा सा ले लिया क्योंकि मुझे ना सब फूल पौधे अरे बागवानी बहुत ही अच्छी लगती है। तो आंटी अंकल को बहुत ही शौक़ है, तो हमने थोड़ा बाहर का ही नज़ारा आप लोगों को मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा देते हैं। और प्रसाद दे करके बैठूंगी नहीं यहाँ पर, तुरंत ले करके भिक्षा निकलूँगी क्योंकि मुझे नौ दस घर ही जाना है। और दोपहर में मांगने के बाद शाम को भी अभी निकलूँगी कहीं ना कहीं चार पाँच बजे तक के लिए। तो रीता और मालिन दीदी हमारे हम के सब के साथ में हम लोग हैं और रीता हम अब निकल लिए। और अब मैं पहुंचने के बाद यहाँ से मांगने के बाद कई जगह हमने मांग लिया और कई जगह का मैंने नहीं दिखाए। देखिए पोटली हमारी फुल भी हो गई। और क्योंकि अब मैं घर जाऊंगी या घर का दोपहर का भी अभी बच्चों को खाना पीना खिलाना है। अब इसके बाद हम शाम को ही निकलेंगे, वही दो ढाई तीन बजे के बाद हम कहीं और के लिए निकलेंगे, क्योंकि जल्दी जल्दी भिक्षा मांग के हमको जमा भी करना है। तो रीता को हमने ले लिया था और पैदल ही पैदल इतनी स्पीड से हम चल रहे हैं। तो रीता कह रहे भाभी स्पीड थोड़ा कम करिए, हम नहीं चल पा रहे हैं, तो हमको हंसी आ रही है। और वैसे भी हमारी स्पीड बहुत ही तेज़ है। आप लोग कहोगे हम अपने आप से अपनी तारीफ़ कर लेते हैं, तो कोई बात नहीं, हमारी तारीफ़ कोई नहीं करेगा, लेकिन हमारी माता रानी तो करती हैं।
तो हम भी रीता को ऐसे ले लेते हैं और रीता भी हमारे साथ चल देती हैं, काफ़ी हमारी हेल्प करती हैं। तो अब हम आ गए घर। अब घर आने के बाद कहाँ जाते हैं तब बताते हैं आपसे। अब शाम का साढ़े तीन बजे का टाइम है तो हम भी यहाँ आ गए दीदी के यहाँ। और यहाँ भी ये दीदी आई हुई थी आलम बाग से तो इनके भाव बहुत ही अच्छे हैं तो ये भी हमको भिक्षा देने लगी। और दीदी के यहाँ हम थोड़ी सी बैठ भी लिए क्योंकि कभी कहीं नहीं बैठती हूँ जल्दी, और जो कोई इतने भाव से बैठाता है तो बैठ भी लेती हूँ। तो दीदी ने बिना कहे हमको भिक्षा दे भी दिया और ईसा भी पीछे बैठी, क्योंकि ईसा को और रीता को हम लिवा लाए थे अपने साथ में। तो क्योंकि माँ की कृपा है और सभी भक्ति भाव से थोड़ी थोड़ी अगर भिक्षा दे देते हैं, वैसे भी इस बार हमारे पूरे माता रानी के कैलेंडर निकल गए हैं और बहुत अच्छे से हमको भिक्षा मिल गई है और बहुत ही ज़्यादा मिली है भिक्षा। तो चलिए जब भिक्षा जमा करूँगी ना तभी आपको दिखाऊँगी भी और आगे अभी बहुत जगह मुझे जाना है तो सब जयकारे माता रानी की लगा रहे हैं, कह रहे जय हो माता रानी की। तो सब बहुत ही खुश हैं भैया लोग और जहाँ भी जा रही हूँ अभी आप लोगों को भी बताती हूँ। और दीदी भी बोल रही हैं कि अरे हम कैसे हम भी माता रानी की पूजा करते हैं और बहुत किस्मत वाले लोग होते हैं जो ऐसा कार्य करते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, जो कार्य हमको माँ ने सौंप दिया है वो तो हमको करना ही है। तो दीदी यहाँ सब हम लोग थोड़ी थोड़ी देर बैठ भी गए और इसके बाद दीदी लोग चाय पी रही हैं तो नहीं मानी, हमको भी ज़बरदस्ती यहाँ पे चाय भी पिला दी। और दीदी की यहाँ बहू आई थी तो उन्होंने इनको हमको ढेर सारा देखिए क्या है सब बांध करके भी दे दी, करें घर लेती जाओ, शादी में नहीं आ पाई थी। तो चलिए आगे मिलते हैं जहाँ भी जाते हैं और आगे आपको
तो हम कहाँ गए, ये देखिए हमारी आंटी जी, यहाँ भी हम 18 साल से भिक्षा लेते हैं और आंटी जी बहुत अच्छे भाव से हमको देती हैं। देती हैं ना आंटी जी आप हमको भिक्षा?
और क्या भाई भगवान
और जब भी आते हैं ना तो कहती हैं कि हमारी बहू आ गई भिक्षा के लिए।
जो कुछ निकल जाए भगवान के लिए बहुत अच्छा।
हाँ, जो कुछ भी निकल जाए भगवान के लिए तो बहुत अच्छा है। और आप पीछे देख सकते हैं कितना अच्छा आंटी जी सजा रखी है अपनी तुलसी माता में, कितने अच्छे से चुन्नी उन्नी उड़ा करके।
हाँ। <laughs>
और सभी जितनी तुलसी माता है ना आप दिखाऊं, सब में चुन्नी उड़ाई आप देखिए। <laughs> और वैसे भी आंटी जी बहुत पूजा पाठ करती हैं, तो सबके भाव बहुत ही अच्छे हैं, माँ की कृपा है और ऐसे ही भाव होना चाहिए।
हाँ।
और देखिए हम हवा में कैसे हम पैदल चल चल के हमारे पूरे बाल उखड़ आते हैं। <laughs> क्या करें आंटी जी, शॉल लेती हूँ ना तो ऐसे शॉल हो जाता है, और साड़ी को तो ऐसे मतलब जैकेट के अंदर मैंने कर लिया है, तो जब शॉल लेती हूँ तो बाल ऐसे उखड़े उखड़े हो जाते हैं।
सही बात है। हाँ। हाँ सही। हाँ।
तो इस समय हमारी आंटी जी को जुकाम हो गई है, थोड़ा अस्वस्थ चल रही है, क्योंकि सीजन भी ऐसा चल रहा है ना जुकाम का, और ठंड गर्म, कभी धूप ज़्यादा निकलती है कभी कम।
हाँ यही तो। हाँ।
तो चलिए अब आगे मिलते हैं सबके साथ में। और रीता को हमने चाची के यहाँ बैठा दिया है, उनको थोड़ा सा मकान देखना था तो वही मकान अपना चाची के यहाँ देख रही हैं। तो अब हम चल रहे हैं आंटी जी से भिक्षा मांग के। और जब मनु पेट में थे ना तो आंटी जी आप हमारे कैसे इंजेक्शन लगाते थे? आंटी जी आप डॉक्टर भी रही है ना?
ये नर्स के ट्रेनिंग थे हाँ।
अच्छा ना, नर्स की ट्रेनिंग आपने किया था।
हाँ।
तो कुछ ऐसी परिस्थितियाँ आ गई थी जब हमारे बच्चे मतलब थे पेट में, तो मैं यहाँ चाची के यहाँ बीस दिन पड़ी रही हूँ रुचिखंड में। तो आंटी जी हमारे इंजेक्शन लगाने जाती थी।
चार इंजेक्शन लगते थे रोज़।
चार इंजेक्शन रोज के लगाती थी और इतना दर्द होता था, इतनी इतनी गांठें पड़ जाती थी हमारे शरीर में।
हाँ। हाँ हाँ।
आंटी जी कहती थी, आप किस पत्थर के बने हो, आपके दर्द नहीं होता? हम कहते थे, आंटी जी होता है, पर क्या करें, माँ की कृपा है, माँ जैसे हमको रखेंगी वैसे हमको रहना है। तो आज माँ की कृपा है <laughs> कि हम स्वस्थ हैं और माता रानी हमेशा ऐसे सबको स्वस्थ रखें। तो चलिए आंटी जी से भिक्षा मांग के अब हम यहाँ से निकलते हैं।
सही बात बहुत अच्छा।
आंटी जी जय माता की बोल दीजिए आप भी।
जय माता की जय माता की।
<laughs> हमारी आंटी जी जय माता की आप लोगों से बोल रही हैं।
जय माता की।
और हमको सब बहुत ही मतलब हमको ऐसे ना बहुत प्यार हम करते हैं, हम दो दो घंटा इनके पास बैठ करके बातें करते हैं और ये लोग हमको बहुत ढेर सारा प्यार देती हैं और सारी परेशानियाँ हमारी जानती भी ना कि हम कितनी कितनी परेशानियों से आगे निकल के आए हैं।
हाँ हाँ प्यार तो बहुत करते हैं। हाँ।
तो यही लोग जानती हैं कि आज हम माँ की कृपा है। तो चलिए जय माता की, आगे मिलते हैं आप लोगों से।
जय माता की जय माता की।
अब हम आ गए मंदिर और क्योंकि हम कई जगह गए तो लोग घरों में नहीं मिली है मेरी दीदी लोग, क्योंकि आज शुक्रवार का दिन था तो सब लोग थी मंदिर में और यहाँ पर मंदिर में चल रहा है भजन कीर्तन। तो आप देख सकते हैं वैसे भी सभी के भाव बहुत अच्छे हैं और ये मंदिर है रुचिखंड में। तो ये सब दीदी लोग हमको भिक्षा देती हैं। तो हमने सोचा थोड़ी सी आप लोगों को भगवान जी के दर्शन भी करा देते हैं। तो चलिए सब लोग साथ में भगवान जी के दर्शन करिए। वैसे है काफ़ी ही बड़ा मंदिर, आप देख सकते हैं ये भोले बाबा बैठे हैं और माता जी सभी भगवान हैं। तो थोड़ी थोड़ी मैं सबके दर्शन करा देती हूँ। और वैसे भी यहाँ पर प्रसाद चढ़ा और सभी लोग दर्शन करने के बाद देखिए हर जगह गुड़हल का फूल और सब धूप और टाइम भी काफ़ी हो रहा है, साढ़े चार बज रहे हैं और मुझे जल्दी भी है क्योंकि घर में भी अभी पूरे सारे काम करना बाकी है, क्योंकि घर का भी सारा मतलब खाना पीना वैसे भी अभी इतनी साफ़ सफाई, कपड़े भी अभी मेरे छत में ही पड़े हैं। तो चलिए माता रा, माता रानी का नाम लेते हुए और अब यहाँ से सबको, सब भगवान के दर्शन कराने के बाद ही यहाँ से निकलती हूँ। ये देखिए यहाँ पर प्रसाद भोग भोग लग गया है भगवान जी का। तो सभी भगवान हैं, लक्ष्मी जी, गणेश जी और कोई भगवान बाकी नहीं है जो यहाँ पर ना बैठे हों। तो अब चलती हूँ और फटाफट सबसे मिल करके भिक्षा ले करके अब यहीं पर हम वीडियो का एंड भी कर देंगे क्योंकि घर पहुँचने के बाद मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं रहेगा। और आप लोगों को तो पता है कि अभी हम मायके का टूर करके ही आए हैं तो कितने सारे काम होते हैं। अब चलिए आगे मिलते हैं और सबसे दीदी लोगों से भिक्षा, अब भिक्षा ले लेते हैं।
यहाँ पर सब हमको पकड़ ली कि एक भजन भी गाना है तो हमने भोले बाबा का भजन भी सुना दिया, आपने सुन लिया। और अब वीडियो का एंड कर रही हूँ। आप लोग लाइक भी करिए, सब्सक्राइब भी करिए और शेयर भी करिए। इसी तरह प्यार देते रहिए और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता की।